हेलो फ्रेंड्स, आज हम bihar board का क्लास टेंथ का यहाँ पे देख सकते हैं साइंस का पेपर लेके आ चुके हैं, जो कि आपका 20 फरवरी को आपका फाइनल एग्ज़ाम होने वाला है। ठीक, उसका हम 100% एकदम लड़ने वाला प्रश्न आपके लिए लेके आ चुके हैं। एकदम 100% आपका या तो प्रथम पाली में है, यहाँ पे देख सकते हैं, या तो प्रथम पाली में हो या तो आपका द्वितीय पाली में हो, दोनों में आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए क्वेश्चन है। एकदम आपको 100% आपको ये लड़ जाएगा। ठीक, इस वीडियो में हम टोटल 80 क्वेश्चन साइंस का विज्ञान का करने वाले हैं। ठीक, और इसमें से यदि आपको 40 क्वेश्चन आपसे बन जाता है, इसका मतलब कि आपका साइंस का तैयारी कंप्लीट है। ठीक, तो इसमें आपको 40 क्वेश्चन बनाना है। ठीक, तो क्वेश्चन कराते जाएंगे, साथ में आप सब आंसर देते चलिएगा और आपका जितना सही होगा आप लास्ट में कमेंट कीजिएगा। ठीक, तो आप देखिएगा आपका कितना सही हुआ है। कम से कम आपको 40 सही होना चाहिए। 80 में आपका 40 क्वेश्चन के आप आंसर दे देते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा है। ठीक, साइंस का आपका कंप्लीट है। और ये जो 80 क्वेश्चन है, 80 क्वेश्चन प्रथम पाली का 40 है और द्वितीय पाली का 40 है, और दोनों को मिलाया हुआ है। ठीक, और आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। तो आपका जितना सही होगा लास्ट में आप कमेंट कर दीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 से हम बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन नंबर 1 है आपका। चलिए सेट हो गया। चलिए देखिएगा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 1 है आपका। यहाँ पे देखिएगा कि अवतल दर्पण की, अवतल दर्पण की फोकस दूरी है। अवतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है? अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है वो आपका ऋणात्मक होती है, आपका ऋणात्मक होती है। तो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यदि आपको समय चाहिए थोड़ा बहुत तो वहाँ पे वीडियो को पॉज कर दीजिएगा, उसके बाद आंसर देखिएगा। ठीक, और तब आंसर, आंसर वहाँ पे कमेंट कर दीजिएगा और तब उसके बाद आंसर देखिएगा। ठीक, और फिर आप क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 2 है आपका कि रोगियों के नाक, कान, गले आदि की जांच के लिए, जांच के लिए डॉक्टर प्रयोग करते हैं। डॉक्टर प्रयोग कौन सा दर्पण करते हैं वही आपको बताना है। ठीक, इसका आंसर आप कमेंट कीजिए, आपको पता है तो इसका आंसर आप कमेंट कीजिए। तो यह इसका क्या हो जाएगा, नाक, कान और गले की जांच के लिए डॉक्टर क्या किस दर्पण का प्रयोग करते हैं, तो अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक, यदि आपको थोड़ा बहुत समय चाहिए रुकने के लिए तो आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं, वीडियो को पॉज करके आप आंसर दे सकते हैं। हम थोड़ा जल्दी जल्दी कराएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अब 3 की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है आपका, यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन नंबर 3 है आपका।
क्वेश्चन नंबर तीन है कि निम्न में से किस लेंस को, किस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं? किस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा तीन का? इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तल लेंस हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उत्तल लेंस हो जाएगा, ठीक। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर अब चार की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है आपका यहाँ पे कि टू डी, टू डी क्षमता वाले लेंस की फोकस दूरी है। टू डी लेंस की, टू डी क्षमता वाले लेंस की फोकस दूरी क्या हो जाएगी? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू डी है तो फिफ्टी, फिफ्टी सेंटीमीटर हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, ठीक, प्लस में फिफ्टी सेंटीमीटर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है आपका यहाँ पे देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पाँच है आपका कि प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को कहते हैं, उसके ऊंचाई के अनुपात को क्या कहते हैं? तो उसका, उसको हम आवर्धन कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर अब छः की ओर बढ़ते हैं, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर छः की ओर बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर छः है आपका, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका छः है। चलिए क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। छः, छः नंबर क्वेश्चन है आपका कि विरल माध्यम के, विरल माध्यम में प्रकाश की चाल सघन माध्यम की अपेक्षा क्या होगा? विरल माध्यम की चाल जो है सघन माध्यम की अपेक्षा क्या होता है? तो अधिक होता है, ठीक। तो छः का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे अधिक होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सात नंबर कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदा क्या होता है? समतल दर्पण से कभी जब भी प्रतिबिंब बनेगा वो आपका आभासी बनेगा और यानी कि काल्पनिक बनेगा और सीधा बनेगा। जब भी आपका काल्पनिक बनेगा तो सीधा ही बनेगा और वास्तविक बनेगा तो वास्तविक बनेगा तो उल्टा ही बनेगा, ठीक। तो आभासी सीधा कहाँ है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में है, ठीक। आपका कभी भी समतल दर्पण से बनेगा कभी भी प्रतिबिंब तो आपका यही बनेगा, क्या बनेगा? आभासी और सीधा बनेगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आठ नंबर कि प्रकाश तरंगे किस प्रकाश की तरंगे होती हैं? किस प्रकाश की तरंगे होती है प्रकाश तरंगे, ठीक। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? विद्युत चुंबकीय तरंगे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक हो जाएगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे नौ नंबर देखिएगा कि मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस पाया जाता है। मानव लेंस, मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस पाया जाता है? तो हमारा जो लेंस है वो उठा हुआ है, उत्तल लेंस है, ठीक। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उत्तल लेंस हो जाएगा, ठीक। इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस की ओर। क्वेश्चन नंबर दस है आपका कि मानव नेत्र जिस भाग का जिस भाग पर प्रतिबिंब बनता है वह है। हमारे आँख में जिस पे प्रतिबिंब बनता है उसका क्या नाम है? तो वो दृष्टि पटल होता है जिस पे हमारा प्रतिबिंब बनता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, दृष्टि पटल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एक स्वस्थ आँख के लिए स्पष्ट दृष्टि की अधिकतम दूरी है। स्पष्ट देखने के लिए अधिकतम दूरी कितना होना चाहिए? तो अनंत होना चाहिए, ठीक। और न्यूनतम कितना होना चाहिए? तो 25 सेंटीमीटर होना चाहिए। तो यहाँ पे आपको क्या पूछा है? अधिकतम दूरी पूछा, तो अधिकतम के लिए अनंत इनफाइनाइट पूछा, इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक। इसके लिए इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक। और न्यूनतम पूछे बोलेगा तो 25 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बारह नंबर। बारह नंबर क्वेश्चन है कि आमीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है? आमीटर को विद्युत परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि विद्युत चुंबक बनाने के लिए, बनाने के लिए उपयुक्त पदार्थ है, उपयुक्त पदार्थ क्या है? तो तेरह का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नरम लोहा हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नरम लोहा हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि आवेश का मात्रक होता है, आवेश का मात्रक क्या होता है? तो कूलॉम होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, कूलॉम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ताप बढ़ाने पर चा, चालक का प्रतिरोध, ताप यदि आप बढ़ाइएगा तो चालक का प्रतिरोध क्या हो जाएगा? तो प्रतिरोध बढ़ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर बढ़ते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह है आपका, चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन है कि दो चालक तार जिसके पदार्थ लंबाई तथा व्यास समान है, किसी विद्युत परिपथ में पहले श्रेणी क्रम में और फिर पार्श्व क्रम में संयोजित में उत्पन्न प्रतिरोध का अनुपात क्या होगा? तो इसका याद कर लीजिए कि इसका अनुपात जो है फोर अनुपात एक होता है, हमेशा याद कर लीजिए, ठीक। लंबाई तथा व्यास पूछा, लंबाई आगे बोला है, व्यास बाद में बोला है, ठीक। तो इसका लंबाई जो होता है चार रेशियो एक का हो जाएगा, ठीक। लंबाई चार और, और व्यास एक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि परिपथ में परिपथ में कितने अनुमा अनुमतांक का फ्यूज उपयोग किया जाता है जबकि 220 वोल्ट पर एक के किलोवाट का विद्युत उपयुक्त होती है? तो सत्रह का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, फाइव एम्पियर हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एक एचपी बराबर होता है, एक एचपी बराबर होता है, तो अट्ठारह का सही आंसर क्या हो जाएगा? एक एचपी जो होता है वो सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सात सौ छियालीस वाट, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है आपका कि निम्न में से कौन सा कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है? तो उन्नीस का सही आंसर क्या हो जाएगा? I R square, I square R हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, ठीक, आई स्क्वायर आर हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आपका है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक पूछा है, ठीक। तो इसका क्या हो जाएगा? टेस्ला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एक सीधे धारावाही तार में धारा पूरब की ओर है, इसके ऊपर के बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होती दिशा होती तो क्या, क्या कौन सा दिशा होगा? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दक्षिण दिशा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, दक्षिण की ओर हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बाईस नंबर, बाईस नंबर क्वेश्चन है आपका कि विद्युत जनित्र में यांत्रिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। तो बाईस का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? विद्युत ऊर्जा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि घरों में विद्युत से दुर्घटना किसके कारण होती है? विद्युत से दुर्घटना किसके कारण होती है? तो शॉर्ट सर्किट के कारण होता है, ठीक, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट के कारण होता है, ठीक।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सौर कुकर, सौर कुकर के लिए कौन सा दर्पण सर्वाधिक प्रयुक्त होता है? सौर कुकर जो सोलर कुकर होता है उसमें सर्वाधिक कौन सा दर्पण उपयुक्त होता है? तो अवतल दर्पण, ठीक, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि टू एच आई जो गैस है, एच टू जो गैस और ये भी गैस है, यह अभिक्रिया का अभिक्रिया क्या सूचित करता है? ये क्या सूचित करता है? तो यहाँ पे आपको देख के बताना होगा कि ये क्या सूचित करता है। तो यहाँ पे देख लीजिए पराबैंगनी किरणें हैं, ठीक। तो पराबैंगनी किरणें कब होगा? जब प्रकाशीय अपघटन होगा, ठीक। तो प्रकाशीय अपघटन को, ठीक, ये जो है आपका प्रकाशीय अपघटन को सूचित करता है, ठीक। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक, इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26 है, ठीक, कि रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का योग कहलाता है। ऑक्सीजन का योग क्या कहलाता है? तो उपचयन कहलाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, उपचयन हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे 27 नंबर कि रासायनिक अभिक्रिया जो दिया हुआ है हाइड्रो एच टू का क्या होता है? एच टू का यहाँ पे क्या हो रहा है? एच टू देखिए यहाँ पे एच था तो ऑक्सीजन आके जुट गया, तो ऑक्सीजन जुट जाता है तो उसको ऑक्सीकरण कहते हैं, ठीक, ऑक्सीकरण या हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन ह्रास हो जाता है यहाँ पे, फिर भी ऑक्सीकरण ही कहलाता है। ऑक्सीजन जुट गया तो ऑक्सीकरण और और हाइड्रोजन का ह्रास हो गया तो ऑक्सीकरण ही, ठीक। और यदि हाइड्रोजन जुट गया और ऑक्सीजन का ह्रास हो गया तब ये आपका हो जाएगा अवकरण, अवकरण हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाता। लेकिन यहाँ पे हाइड्रोजन का ऑक्सीजन का संयोग हुआ है तो यहाँ पे ऑक्सीकरण हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आप समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में कौन भस्म नहीं है? कौन जो है भस्म नहीं है? तो यहाँ पे एन ए सी एल जो है भस्म नहीं है, याद कर लीजिएगा, आपका हर बार ये क्वेश्चन आ रहा है। अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, उनतीस नंबर, उनतीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किसे गैस चूने, गैस चूने, कौन गैस चूने के पानी को दूधिया कर देता है? गैस, गैस चूने, चूने के पानी को दूधिया कर देता है, सिंपल याद रखिएगा, ठीक, इतना ही। तो चूने, चूने, चूने के पानी को दूधिया कौन कर देता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि C O two, option number C हो जाएगा, ठीक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका तीस नंबर कि हमारे शरीर, हमारा शरीर किस पीएच परास के बीच कार्य करता है? किस पीएच, किस परास के बीच कार्य करता है हमारा शरीर? तो इसका हो जाएगा सेवन से लेके सेवन पॉइंट एट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इकतीस नंबर कि मधुमक्खी के डंक, मधुमक्खी के डंक एक अम्ल छोड़ता है जिसके कारण दर्द एवं जलन का अनुभव होता है, यह कहलाता है। तो यह का क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मेथनोइक अम्ल कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चलिए थोड़ा जल्दी जल्दी अब क्वेश्चन को करते हैं, थोड़ा आप जल्दी जल्दी करते हैं, वीडियो तो बहुत ही बड़ा बनने जा रहा है। ठीक, इसको थोड़ा छोटा करते हैं, जल्दी जल्दी थोड़ा आंसर को करते हैं। आप आंसर को, को क्वेश्चन को गिनते जाइएगा, आपको कितना क्वेश्चन आ रहा था। ठीक, तो चलिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस की ओर बढ़ते हैं। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे आपका कि लिटमस विलयन बैंगनी रंग का रंजक होता है जो निकाला जाता है, तो क्या निकाला जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लाइकन के पौधे से, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लाइकन के पौधे से विलयन निकाला जाता है लिटमस। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि व्यंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र होता है, व्यंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सी ए सी एल ओ के होल ट्वाइस हो जाएगा। ठीक, तैंतीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका चौंतीस नंबर कि निम्न निम्न में से कौन विद्युत का सुचालक है? विद्युत का सुचालक कौन है? तो ग्रेफाइट है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, ग्रेफाइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन बुझा हुआ चूना है? बुझा हुआ चूना को रासायनिक सूत्र सी ए ओ एच के होल ट्वाइस होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका छत्तीस नंबर की धातु के ऑक्साइड जल में घुलकर क्या बनाते हैं? धातु के ऑक्साइड जब जल में घुलते हो तो क्षार बनाते हैं। ठीक, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, क्षार बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि इनमें से कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? द्रव अवस्था में कौन सा धातु पाया जाता है? तो आप याद कर लीजिए, आपका हर बार एग्जाम में आता है। इसका सही आंसर अब मरकरी हो जाएगा, पीबी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बॉक्साइट निम्न में से किस धातु का अयस्क है? बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? लोहा किस धातु का अयस्क है? ये सब आप याद कर लीजिएगा, कोई भी आपका प्रश्न आ सकता है। ठीक, तो यहाँ पे जो है बॉक्साइट आप पूछा है तो बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? तो वो आपका एल्युमिनियम का है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, एल्युमिनियम। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ताम्र एवं टीन की मिश्र मिश्र धातु को क्या कहते हैं? ताम्र, तांबा और टीना जब मिलेगा तो कौन सा मिश्र धातु बनेगा? तो सोल्डर बनेगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन सहसंयोजी यौगिक है? सहसंयोजी यौगिक कौन है? ठीक, हम्म।
यहाँ पे उनचालीस का यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कांसा हो जाएगा, ठीक, कांसा बनेगा, ठीक, यहाँ पे सी नहीं होगा, ठीक, यहाँ पे कांसा हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन चालीस है आपका, चालीस नंबर क्वेश्चन है कि सहसंयोजी यौगिक है, तो सहसंयोजी यौगिक सी एच फोर मीथेन हो जाएगा, ठीक। चलिए तो यहाँ पे चालीस क्वेश्चन हम कर चुके हैं, यहाँ पे चालीस क्वेश्चन आप कर लिए हैं, चालीस क्वेश्चन और बचा हुआ है, ठीक। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एक से हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एक चालीस क्वेश्चन कर लिए हैं, चालीस क्वेश्चन और देखते हैं, ठीक। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एक यानी इकतालीस से बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है कि कौन सा कार्बन यौगिक सबसे अधिक अभिक्रियाशील है, सबसे अधिक अभिक्रियाशील कौन है यहाँ पे, तो सी टू एच फोर यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ये जो दिया हुआ है सी कार्बन दिया हुआ है, एक आपको सिंगल बॉन्ड से हाइड्रोजन और डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है का, तो इसका पूछा है का प, प, प्रकार्यात्मक समूह निम्न में से कौन है, तो बयालीस का सही आंसर क्या हो जाएगा, ये आपका क्या है, तो आपका एल्डिहाइड है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, डी में एल्डिहाइड है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कौन है, तो यहाँ पे सी टू एच फोर है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तैंतालीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि C N H two N निम्न में से किसका सामान्य सूत्र है, किसका सामान्य सूत्र है, तो चौवालीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एल्कीन का, ठीक। और यहाँ पे माइनस टू हो जाता तो एल्काइन हो जाता, ठीक, और यहाँ पे प्लस टू हो जाता तो एल्केन हो जाता, प्लस हो जाता तो एल्केन, और कुछ भी नहीं रहे तो एल्कीन, और माइनस टू रहे तो एल्काइन। याद कर लीजिए, ये तीनों याद कर लीजिए, ठीक, आपका क्वेश्चन इससे रहने वाला है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पैंतालीस नंबर कि वेल्डिंग में कौन, वेल्डिंग में किस धातु का उपयोग होता है, वेल्डिंग करने में आपका एथाइन का उपयोग होता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एरोमेट एरोमेरिक हाइड्रोकार्बन है, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे C six H six, option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जंतु वसा में होती है, जंतु वसा में क्या होती है, तो सैंतालीस का ऑप्शन नंबर यहाँ पे असंतृप्त लंबी कार्बन श्रृंखलाएं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, अड़तालीस नंबर। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि आवर्त सारणी के किस आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्व की परमाणु परमाणु त्रिज्या परमाणु त्रिज्या क्या हो जाएगी, तो यहाँ पे घटती जाएगी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, उनचास नंबर। उनचास नंबर क्वेश्चन है आपका, चलिए क्वेश्चन नंबर उनचास है आपका कि मेंडलीफ के तत्व वर्गीकरण का आधार क्या है, तो वर्गीकरण का आधार परमाणु द्रव्यमान था मेंडलीफ का, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के सदस्य होते हैं, प्रथम वर्ग के सदस्य क्या होते हैं, तो क्षार क्षार धातु के होते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि गंधक के परमाणु संख्या है, गंधक यानी सोडियम के परमाणु संख्या पूछा है, तो सोडियम के सोलह होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बावन नंबर, बावन नंबर क्वेश्चन है कि वर्ग तीन से बारह तक के तत्व कहे जाते हैं। तीन से लेके बारह तक के तत्व क्या कहे जाते हैं? तो संक्रमण तत्व कहे जाते हैं। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एम कोष में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या क्या होगा? ठीक, एम, एम कोष में पूछा है इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितना होगा। ठीक, तो इसका क्या हो जाएगा? दो आठ आठ अठारह के एल दो आठ अठारह अठारह बत्तीस, यहाँ पे अठारह हो जाएगा। एम पूछा है ना, यहाँ पे तिरपन का क्या हो जाएगा? अठारह हो जाएगा। ठीक, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, चलिए ये सीख लीजिएगा, आप, आपकी बुक में दिया होगा। ठीक, या इसका सब्जेक्टिव पेपर लाएंगे तो उसमें ये हम बताएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसका सब्जेक्टिव पेपर डाले हुए हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे भी आप जाके देख लीजिएगा। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर चौवन के बढ़ते हैं। चौवन नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में परजीवी पादप का उदाहरण है। परजीवी पादप का उदाहरण क्या है? तो कसकूटा है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लोहे का भाप, भाप की अभिक्रिया में, अभिक्रिया से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो hydrogen gas, option number A हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि प्रोटोजोआ उत्सर्जी पदार्थों का निष्कासन कैसे करता है? निष्कासन कैसे करता है? तो विसरण द्वारा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हृदय से रक्त यानी रुधिर को संपूर्ण शरीर में पंप किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है? यही आपको बताना है। तो निलय द्वारा होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मानव में डाय डायलिसिस थैली है, डायलिसिस थैली कौन है? तो अंठावन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नेफ्रॉन हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ब्लड समूह ए में कौन कौन एंटीबॉडी होता है? एंटीबॉडी कौन होता है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए बी हो जाएगा, बी यही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त का कौन से रक्त का कौन से अवयव घायल स्थान से रक्त स्राव के मार्ग को रक्त का थक्का बनाकर अवरुद्ध करता है? तो साठ का ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, प्लेटलेसस प्लेटलेटस। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन संवाहक ऊतक है? संवाहक ऊतक कौन है? तो यहाँ पे हो जाएगा फ्लोएम हो जाएगा और जाइलम दोनों हो जाएगा। ठीक, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बी और सी दोनों हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑक्सीजन का वाहक कौन है? ऑक्सीजन का वाहक कौन करता है? तो आरबीसी करता है, राइबो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। इसका जो फुल फॉर्म है आप बताइएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका तिरसठ नंबर, ठीक। तिरसठ नंबर क्वेश्चन है कि खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है, ठीक। इसका जो ये जो हम फुल फॉर्म बोल रहे हैं ये आपका सब्जेक्टिव में पूछेगा, तो इसका आप स-, ए, जो है कमेंट में बताइएगा इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका तिरसठ नंबर कि खुला परिसं-, परिसंचरण तंत्र पाया जाता है किसमें पाया जाता है, ठीक। इसका क्या होता है, तिलचट्टा में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि श्वसन के अंतिम उत्पादक उत्पाद हैं, श्वसन के अंतिम उत्पाद क्या है, तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल है, ठीक। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, जल और ऊर्जा भी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किसे, किसे कोशिका का ऊर्जा मुद्रा के रूप में जाना जाता है, ऊर्जा मुद्रा के रूप में जाना जाता है एटीपी को, ठीक। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका क्या है, तो न्यूरॉन है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि दो न्यूरॉन के मध्य खाली स्थान को कहते हैं, दो न्यूरॉन के जो बीच के खाली स्थान रहता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं, सिनेप्स कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ग्वाइटर अथवा घेघा होता है, ग्वाइटर अथवा जो घेघा होता है वो किसकी कमी के कारण से होता है, तो आयोडीन की कमी से होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कौन अंतःस्रावी और बाह्य स्रावी ग्रंथि जैसा कार्य नहीं करता है, ठीक। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, अंडाशय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि किस हार्मोन के प्रभाव से पत्तियां मुरझा जाती हैं, ठीक। तो किस प्रभाव से, तो abscisic acid, option number D हो जाएगा, ठीक। इससे पत्तियां मुरझा जाती है, ठीक। चलिए मात्र दस क्वेश्चन है आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इकहत्तर नंबर की निम्न में से किसे किसमें विखंडन नहीं होता है, तो आपका ईस्ट में विखंडन नहीं होता, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पुष्पी पौधे में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है, पुष्पी पौधे में फूलों द्वारा होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि शुक्राणु बनता है, शुक्राणु वृषण में बनता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। शुक्राणु वृषण में बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पौधों में पौधों में पशुओं की कोशिकाओं का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है, तो चौहत्तर का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कोशिका विज्ञान कहलाता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अशुद्ध अशुद्ध रक्त फेफड़ों में, फेफड़ों से हृदय में जाता है, फेफड़ों से हृदय में जाता है किसके द्वारा? तो फुसफुस धमनी के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, फुसफुस धमनी के द्वारा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवेंटी सिक्स नंबर कि समजात अंगों का उदाहरण है, समजात अंगों का उदाहरण कौन सा है? तो इसका हो जाएगा हमारा हाथ और कुत्तों के अग्रपाद, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एड्रोजन है, एड्रोजन क्या है? तो एड्रोजन नर हार्मोन है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि परिस्थिति परि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा के स्रोत हैं, ऊर्जा के स्रोत सूर्य के प्रकाश है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ओजोन परत पाया जाता है, ओजोन परत किसकी सतह में पाया जाता है? तो आपका वायुमंडल के ऊपरी सतह में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कोयला का मुख्य स्रोत क्या है? कोयला का मुख्य स्रोत पौधे हैं, ठीक। तो यहाँ पे हम यहाँ पे टोटल 80 क्वेश्चन कर लिए हैं। आपका जितना सही होगा कमेंट करके बताइएगा आपका 80 में से कितना सही होगा। कम से कम हम बोले थे कि इसमें से आपको 40 क्वेश्चन सही होना चाहिए, तभी हम मानेंगे आपका तैयारी बेस्ट है, ठीक। और ये आपका 80 क्वेश्चन बहुत ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो 80 को याद कर लीजिएगा। और विज्ञान का सब्जेक्टिव पेपर भी बनाया हुआ है जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डिस्क्रिप्शन एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा। आपका जितना सही है उतना कमेंट कीजिएगा। और सभी सब्जेक्ट का वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाके देख लीजिएगा या चैनल में भी जाकर देख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।